इस वीडियो में हम Cruciferae Family मतलब Brassicaceae Family स्टडी करेंगे। तो इस फैमिली के जो मेंबर्स हैं वो हर्ब्स हो सकते हैं या फिर श्रब भी हो सकते हैं। वो ज़्यादातर एनुअल या बाइनियल रहते हैं, लेकिन पेरेनियल हर्ब्स भी आपको देखने को मिल सकती है। इनके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स की बात करें तो इनकी जो रूट है वो टैप रूट सिस्टम है और इनके कुछ मेंबर्स के अंदर वो रूट मॉडिफाई हो जाती है to store the food material. Stem herbaceous होती है, कभी-कभी थिक भी हो सकती है या फिर कंडेंस्ड भी हो सकती है। और जो लीव्स है वो सिंपल होते हैं, जहाँ पर स्टिप्यूल्स एब्सेंट होते हैं, लेकिन उन लीव्स के ऊपर आपको हेयर्स मिलते हैं और इन लीव्स की जो फाइलोटैक्सी है वो अल्टरनेट है। अब Cruciferae Family के फ्लोरल कैरेक्टर्स हमें देखना है। तो अगर आप यहाँ पर इन्फ्लोरेसेंस देखोगे तो वो ज़्यादातर रेसेमोस टाइप का होगा, हो सकता है रेसेम हो या फिर कॉरिम्ब हो। और इंडिविजुअल फ्लावर्स जो है वो एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं ज़्यादातर। एक्सेप्शन है कैंडी टफ्ट, जिसके अंदर जाइगोमॉर्फिक होता है फ्लावर, क्योंकि इनके जो आउटर टू पेटल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं, जिसके वजह से इसकी सिमेट्री बदल जाती है। अब इनके फ्लावर्स ज़्यादातर कंप्लीट होते हैं, मतलब चारों भी फ्लोरल वोल्स वहाँ पे प्रेजेंट रहेंगे, तो कंप्लीट है मतलब ये फ्लावर बाइसेक्सुअल भी है। और इनके जो इंडिविजुअल मेंबर्स है फ्लोरल वर्ल्स के, वो दो के या फिर चार के मल्टीपल में रहते हैं, इसलिए डायमेरस या फिर टेट्रामेरस है वो फ्लावर। और यहाँ पर ओवरी सुपेरियर है, मतलब हाइपोगाइनस फ्लावर है वो। अब फ्लोरल वर्ल्स की बात करें तो सबसे बाहर जो कैलिक्स है उसमें आपको चार सेपल्स मिलेंगे और चारों के चारों फ्री होंगे, मतलब पॉलीसेपेलस कंडीशन है। पर ये चार सेपल्स जो है वो दो वर्ल्ड्स में अरेंज्ड होते हैं, यानी कि दो रोज में अरेंज्ड होते हैं, दो बाहर और दो अंदर। तो इसीलिए हम जब फॉर्मूला लिखेंगे तो वहां पर टू प्लस टू लिखेंगे और फ्री है इसके लिए ब्रैकेट्स भी नहीं लगाएंगे। फिर पेटल्स की बात करें तो चार पेटल्स है और चारों भी फ्री है, लेकिन ये चार एक क्रॉस के फॉर्म में अरेंज्ड है। अब क्रॉस के फॉर्म में मतलब they are alternate to the sepals, मतलब यहाँ पर अगर सेपल है तो सेपल के एकदम ऑपोजिट नहीं आएंगे वो, जहाँ सेपल्स का रीजन खत्म है वहां पर पेटल्स है। देखिए ये दो सेपल्स के बीच में petal arranged in the form of cross और अल्टरनेट टू the sepals. तो ये दो सेपल्स के बीच में यहाँ पेटल, ये दो सेपल के बीच में यहाँ पर है पेटल, तो इसलिए ये ऑल्टरनेट करते हैं विद the sepals. फिर एंड्रोशियम जो है वहां पर छह स्टेमन्स आपको दिखेंगे, पर ये जो छह स्टेमन्स है ये भी दो वर्ल्ड्स में अरेंज्ड होंगे, दो बाहर और चार अंदर। और जो दो बाहर के हैं उनकी जो फिलामेंट है that will be short, और जो अंदर के चार है उनकी फिलामेंट लंबी होंगी, तो वो हो गया tetradynamous condition. So tetradynamous condition is the characteristic of Brassicaceae family और Cruciferae Family.
फिर जो गाइनोशियम है वहाँ पर आप देखोगे तो दो कार्पेल्स आपको मिलेंगी और वो दोनों भी फ्यूज्ड होंगी, सो बाइकार्पेलरी सिनकार्पस कंडीशन। शुरुआत में वहाँ पर आपको एक ही लॉक्यूल दिखेगा, लेकिन एक फॉल्स सेप्टम यानी कि रेप्लम के बनने की वजह से वो बाइलॉक्यूलर हो जाती है और यहाँ पर जो ओव्यूल्स है वो पराइटल प्लासेंटेशन में आपको दिखेंगे। फ्रूट जो है इस फैमिली का वो ज़्यादातर सिलिक्वा या फिर सिलिक्यूला टाइप का होता है एंड समटाइम्स लोमेंटम। तो अगर Floral Formula लिखना है ये सब कैरेक्टर्स को देख के तो हम लगाएंगे पहले एक्टिनोमॉर्फिक का सिंबल, सर्कल लगाकर प्लस, सिर्फ कैंडीटफ्ट एक्सेप्शन है, तो जब अगर पर्टिकुलरली कैंडीटफ्ट के बारे में बोलेंगे तो वहाँ पर आप परसेंटेज का साइन लगाएंगे। फिर बाइसेक्सुअल है फ्लावर तो ये सिंबल लगा दिया। फिर कंप्लीट है तो के सी ए जी ये सीक्वेंस कॉमन है। हमने कहा कि जो सेपल्स है वो दो वर्ल्स में अरेंज्ड है, दो और दो के फॉर्म में, तो ये टू प्लस टू लगा दिया। फ्री है इसलिए ब्रैकेट नहीं लगाया। चार पेटल्स है तो सी फोर कर दिया, चारों फ्री है इसलिए ब्रैकेट नहीं लगाया। फिर स्टेमन्स छः है लेकिन दो वर्ल्स में अरेंज्ड है, दो बाहर और फिर चार अंदर, सो टू प्लस फोर लगा दिया। ओवरी सुपेरियर है तो जी के नीचे डैश लगा दिया, और दो कार्पेल्स है लेकिन फ्यूज्ड है तो टू को ब्रैकेट में लगा दिया। तो इस तरह से हम इसका Floral Formula लिख सकते हैं। अब Floral Diagram निकालना है तो ये सबसे पहले मदर एक्सिस लगा दिया डॉट, फिर सेपल्स चार है लेकिन दो वर्ल्ड्स में अरेंज्ड है तो ये दो बाहर की तरफ और ये दो अंदर है। फिर अंदर आएंगे तो चार पेटल्स बनाना है लेकिन arranged in the form of a cross और एक्स यानी ऑल्टरनेट टू द सेपल्स, तो इन सेपल्स के बीच में यहाँ पेटल्स लगाए, ऑल्टरनेटली लगाया, तो ये चार पेटल्स हमने लगा दिए। अब छह स्टेमन्स चाहिए लेकिन दो बाहर की तरफ और चार अंदर की तरफ, यानी दो वर्ल्ड्स में अरेंज करना है, तो ये दो हमने बाहर लगाए और ये चार अंदर लगाए हैं। और ये है बाइकार्पेलरी सिनकार्पस कंडीशन, दो कार्पेल्स जिनकी दोनों ओवरीज फ्यूज्ड है, ये बीच में रेप्लम बनाया और पराइटल प्लासेंटेशन पे हमने ओव्यूल्स लगाए। तो इस तरह से आप इस फैमिली का Floral Formula और Floral Diagram निकाल सकते हो। अब देखेंगे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस Cruciferae Family का। तो इस फैमिली के ज़्यादातर जो मेंबर्स है उनके सीड में से ऑयल निकाला जाता है, जैसे कि ब्रासिका कैम्पेस्ट्रिस वर सरसों, मतलब सरसों के पौधे, या फिर ब्रासिका कैम्पेस्ट्रिस डाइकोटोमा यानी कि काली सरसों, या फिर ब्रासिका कैम्पेस्ट्रिस वर टोरिया जिसे हम हिंदी में तोरिया भी कहते हैं, इसमें से भी तेल निकलता है।
दूसरे भी है एग्जाम्पल जैसे ब्रासिका हेरिटा, जिसे ब्रासिका अल्बा भी कहते हैं, वो है सफ़ेद राई। ब्रासिका जुन्सिया मतलब कि राई। और एक और एक एग्जाम्पल है जिसे हम कॉन्डिमेंट्स की तरह यूज़ करते हैं, जैसे कि दाल बनाते वक्त हम तेल में जब डालते हैं पहले काले राई के दाने, so that is Brassica nigra. कुछ इसके ऐसे मेंबर्स हैं जिन्हें हम वेजिटेबल्स के तौर पे यूज़ करते हैं, जैसे कि ब्रासिका ओलेरेसिया वर बोट्राइटिस यानी कि फूल गोभी, कॉलीफ्लावर। ब्रासिका ओलेरेसिया वर कैपिटाटा मतलब कि कैबेज, पत्ता गोभी। ब्रासिका ओलेरेसिया वर गोंगिलॉड्स मतलब कि नौलखोल। कुछ मेंबर्स ऐसे हैं जिन्हें ऑर्नामेंटल्स की तरह यूज़ किया जाता है, जैसे कि कैंडी टफ्ट जिसका बॉटनिकल नेम है आइबरिज अमारा। यही हमने एक्सेप्शन के तौर पे वापरा था, यानी कि हमने कहा था कि इसका जाइगोमॉर्फिक है flower. So this is about the Cruciferae family. अब नेक्स्ट वीडियो में हम मालवेसी फैमिली स्टडी करेंगे।